हेलो गाइस, मैं हूं पप्पू और आप सभी को क्लियर करने वाला हूं एकलिंगी पुष्प और द्विलिंगी पुष्प। ओके, तो यहां पर आप गौर कीजिए, आप सबको क्लियरली दिख रहा है एकलिंगी पुष्प, जिसे इंग्लिश में कहते हैं यूनिसेक्सुअल फ्लावर। ओके, यहां पर आप परिभाषा में देखिए क्या लिखा हुआ है कि जिस भी फूल में केवल पुंकेसर अथवा केवल स्त्रीकेसर मौजूद हो, ऐसे फूल को एकलिंगी फूल यानी एकलिंगी पुष्प कहते हैं। गाइस यहां पर आप गौर कीजिए, जिस भी फूल में पुंकेसर अथवा केवल स्त्रीकेसर, मतलब यहां पर जो भी पुष्प आपको दिख रहे हैं ये हमारे एकलिंगी पुष्प हैं। मतलब मक्का, पपीता, ककड़ी, खीरा, ये हमारे एकलिंगी पुष्प हैं। क्यों? क्योंकि ये सब में केवल और केवल पुंकेसर होगा या तो केवल और केवल स्त्रीकेसर होगा। मतलब ये कि अगर इसमें पुंकेसर होगा तो स्त्रीकेसर इसमें नहीं होगा, अगर इसमें स्त्रीकेसर होगा तो इसमें पुंकेसर नहीं होगा। तो एकलिंगी पुष्प में यही ख्याल रखना है कि या तो केवल पुंकेसर होगा या तो केवल स्त्रीकेसर होगा, यही चीज आपको ख्याल रखना है। तो एकलिंगी पुष्प आपको क्लियरली आ गया होगा। तो अगर आ गया हो तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और समझते हैं द्विलिंगी। गाइज यहां पर आप सबको क्लियरली दिख रहा है द्विलिंगी पुष्प, ओके, जिसे इंग्लिश में कहते हैं बाइसेक्सुअल फ्लावर। यहां पर मैंने आसानी से क्या लिख रखा है कि जिन पुष्पों में पुंकेसर और स्त्रीकेसर दोनों ही होते हैं वे द्विलिंगी पुष्प कहलाते हैं। मतलब यहाँ पर सरसों, गुलाब, पिटोनिया, उड़हुल, ये सभी में हमारे पुंकेसर और स्त्रीकेसर दोनों ही मौजूद होंगे। तो यहाँ पर ये जो पुष्प आपको दिख रहा है ये हमारे द्विलिंगी पुष्प हैं, ठीक है। ये द्विलिंगी पुष्प इसलिए हैं क्योंकि इनमें पुंकेसर और स्त्रीकेसर दोनों ही होते हैं, ठीक है। तो भाई साहब द्विलिंगी पुष्प आपको क्लियरली आया कि नहीं आया? बस आपको ख्याल रखना है कि इसमें पुंकेसर और स्त्रीकेसर दोनों होंगे, इसलिए ये द्विलिंगी पुष्प हैं। और गाइज आपको लग भी रहा होगा कि ये पुंकेसर और स्त्रीकेसर क्या है, तो ये हमारे जनन अंग हैं, ठीक है। तो भाई साहब आपको क्लियरली आ गया होगा द्विलिंगी पुष्प। अगर द्विलिंगी पुष्प आ गया हो तो चलिए अब मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए इस वीडियो के लिए एक लाइक कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye, take care.